नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ganesha astrohelp में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और आज हम बात करेंगे वृषभ राशि के लिए आने वाले महीने में कैसे हैं ग्रह नक्षत्र, क्या किस जीवन के क्षेत्र में क्या बदलाव आ सकता है, क्या सावधानियां हम बरत सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से दिखती है आपकी कुंडली। मेरा कहने का मतलब है आपकी गोचर कुंडली, फिलहाल में ग्रह कहाँ पर हैं आपकी कुंडली के हिसाब से। अगर आपका लग्न जो है, आपने शब्द सुना होगा लग्न, लग्न जो होता है एसेंडेंट, अगर आपका लग्न वृषभ है, टॉरस है, तो आपके पहले भाव में यहाँ ऐसे करके दो नंबर लिखा होगा। ये दो नंबर एक्चुअली में दूसरी राशि को, जोडियाक की दूसरी राशि को दिखाता है जो वृषभ है। अगर जहाँ पर आपका चंद्रमा है, मून, चंद्र, ऐसे करके वहाँ अगर दो नंबर लिखा है तो इसका मतलब है कि आपका जो है वृषभ राशि है। लग्न और राशि दोनों से ही देखते हैं। लग्न बुद्धि है, इंटेलेक्ट है, विवेक है। राशि हमारा मन है, हमारे एहसास हैं। तो सुख दुख जो हैं वो राशि से, चंद्रमा से देखते हैं। लग्न से इंटेलेक्ट के बेस पर देखते हैं, कैरियर वगैरह के उसके लिए लग्न से देखना भी ज़रूरी है। लग्न जो है हर ढाई घंटे में, करीब दो ढाई घंटे में बदल जाता है, राशि ढाई दिन तक रहती है। तो इस तरह से दिखती है देखिए आपकी गोचर कुंडली फिलहाल में। एक जन्म कुंडली भी होती है, बता देना चाहता हूँ। वो वो कुंडली होती है जो आप जब पैदा हुए थे उस समय कहाँ पर ग्रह नक्षत्र थे, और अब जो हम बात करें फिलहाल में ग्रह नक्षत्र कहाँ चल रहे हैं। तो जो जन्म के समय थे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी से ये लिखा रहता है उसमें क्या वास्तव में फ्यूचर तो तभी तय होता है काफ़ी हद तक। और गोचर से ये हम देखते हैं उनमें से क्या फलित होगा। अगर उसमें ऐसा योग है जन्म पत्री में कि ये व्यक्ति बहुत ऊपर जाएगा या इस तरह का काम करेगा, जो भी है, तो गोचर से ये आइडिया हो जाएगा इस साल में हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, दशा महादशा और गोचर के थ्रू। तो देखिए इस तरह से दिखती है। पहले ही भाव में राहु, मायावी राहु, साइंटिस्ट राहु बैठे हुए हैं पहले ही भाव में, भौतिकता के प्रतीक राहु। दूसरे भाव में कोई नहीं है, ये दूसरा भाव है। ये तीसरा भाव है, इसमें भी कोई नहीं। ये चतुर्थ भाव है जिसमें शुक्र बैठे हुए हैं जो लग्न के स्वामी हैं। शुक्र प्रेम को दिखाते हैं, कला को दिखाते हैं, आर्ट को दिखाते हैं। ये पंचम भाव है जो बच्चों का भाव है, क्रिएटिविटी का भाव है, पूर्व पुण्य भाव भी उसको बोलते हैं। इसमें सूर्य बैठे हुए हैं जो कि चतुर्थ भाव के स्वामी हैं। ये छठा भाव है, इसमें बुध हैं, और बुध जो हैं आपकी कुंडली में धन के मालिक हैं, धन भाव के मालिक हैं और क्रिएटिविटी और संतान के मालिक हैं बुध। बुध यहाँ पर पूरे आ, पूरे के पूरे अक्टूबर ही रहेंगे, पर चौदह अक्टूबर से वो वक्री हो रहे हैं। बुध जो है चौदह अक्टूबर से वक्री हो रहे हैं और अंत तक रहेंगे, अक्टूबर के अंत तक, दो नवंबर तक हैं एक्चुअली में।
ये सप्तम भाव है जो शादी का भाव है, जो कॉन्ट्रैक्ट्स का भाव है, जो फेम का भाव है, जो वृद्धि का भाव है। जैसे स्टार्स वगैरह होते हैं, बिजनेसमैन होते हैं, जो बहुत सारा पैसा है, बहुत सारी फेम जो होती है, वो इसी भाव से देखते हैं। एक्चुअली पहला भाव जैसे मैंने बताया लग्न, वो बुद्धि है। चौथा भाव ये मन है, मन की पवित्रता है, शुद्धि है, मन से दिल से व्यक्ति कैसा है वो यहाँ से देखते हैं। सप्तम भाव है फेम, पैसा और नाम, व्यक्ति का जो नाम होता है, यश जो होता है, वो इससे देखते हैं सप्तम से। इसमें आपके केतु आए हुए हैं। ये अष्टम भाव है जो आयु को दिखाता है, आयु व्यक्ति की कितनी होगी, अचानक से होने वाले चेंज होते हैं उनको दिखाता है ये वाला भाव। अपनी कुंडली खोल के देख सकते हैं, वो अष्टमी होगा। यहाँ पर कोई भी राशि हो पर भाव ही हमेशा अष्टमी रहता है। इसमें गुरु बैठे हुए हैं। अष्टम भाव समाधि को भी दिखाता है, स्कैंडल्स को भी दिखाता है और लाइफ आफ्टर मैरिज भी दिखाता है कि मैरिज की होने के बाद कितना लंबा लाइफ, मैरिज के बाद की जो लाइफ है वो कैसी रहेगी और कितनी लंबी रहेगी, उसमें भी इसका रोल होता है। ये नवम भाव है, इसको भाग्य भाव बोलते हैं क्योंकि ये भाग्य को दिखाता है, धर्म को दिखाता है, गुरु को दिखाता है, ज्ञान को दिखाता है, लॉ को दिखाता है। नियम जो है, प्राकृतिक नियम हो या फिर वैसे भी लॉ हो जो मनुष्य बनाए हैं, इसलिए जो लोग यू वकील होते हैं उनका संबंध लॉ से होता है, वो सब इसमें आते हैं। टीचर्स, प्रोफेसर, ये सब लोग हैं, पब्लिकेशन, बुक्स, ये सब इस भाव से देखते हैं। इसमें शनि बैठे हुए हैं, शनि बैठे हुए हैं, गुरुओं को भी यही दिखाता है, पिता को भी दिखाता है। ये दसम भाव है, कुछ लोग इसको भी पिता से जोड़ते हैं इस भाव को, जैसे कि चतुर्थ को माता से जोड़ते हैं, उसमें कोई ग्रह नहीं है, ये एकादश भाव है। ये भाव जो है दसम भाव, ये सिद्धि का भी है, पराक्रम, पराक्रम का भी एक तरह से है कि आप जिंदगी में किस पोस्ट पर होंगे, प्रतिष्ठा को भी दिखाता है ये। और ये एकादश भाव है जो कि आपके सपने जो सच होते हैं ना उनको दिखाता है, इच्छा पूर्ति को दिखाता है, एक तरह से अवार्ड्स को, फेम को दिखाता है आपको। और मित्र मंडली आपका, जिस तरह का आपका, जिस तरह के दोस्त आपके होंगे, बड़ा भाई को दिखाता है। इसी तरह से तृतीय भाव पराक्रम को दिखाता है, छोटे भाई को दिखाता है। तो हमने एक तरह से देख लिया कौन से ग्रह कहाँ पर हैं। अब जल्दी से देखते हैं इनकी जो स्थिति है ये क्या बता रहे हैं, इनकी जो दृष्टियां हैं वो क्या दिखा रही हैं और हम उनसे क्या सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, किस तरह से इन ऊर्जाओं को अपने लिए यूज कर सकते हैं, इस महीने में कहाँ क्या ख्याल रखना होगा। तो पहले ही भाव में राहु हैं, आपको डिप्लोमेटिक बनाएंगे, माया भी बनाएंगे, आप की बातों में जादू होगा, जादू मतलब आप अगर आपकी कुंडली में भी राहु स्ट्रांग है तो ये राहु आपको बहुत फर्श से अर्श पे ले जा सकते हैं, अचानक से बहुत ऊंचाई छुला सकते हैं, क्योंकि उच्च के राहु हैं। अब डिपेंड है कि आपकी कुंडली में शुक्र कहाँ है, इसके डिपॉजिट डिस्पोजिटर हैं, इस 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 भाव के स्वामी शुक्र कहाँ पर हैं जन्म कुंडली में, और राहु कैसे हैं। तो ये आपको बहुत बड़ा नाम भी दे सकते हैं, बहुत बड़ी फेम दे सकते हैं। पर अगर ये अच्छे नहीं है कुंडली में, बहुत वीक हैं, तो कुछ खास नहीं कर पाएंगे। उस उस केस में थोड़ा सा डिसफेम भी दे सकते हैं। इस बात का ध्यान रखना होगा कि कुंडली में कैसे हैं। बाकी ये यहाँ से आपको अचानक लाभ दे सकते हैं। लॉटरी लॉटरी अगर आपने खरीदी है तो आ, बिना कमाया हुआ पैसा फिलहाल में आपने नहीं कमाया, मिलता सबको कमा कमाया ही है, पर वो पहले जन्म पे अगर किसी का आपको कर्ज है बाई चांस, तो आपकी पत्नी ले आई पैसा या पति ले आए, ऐसे महंग, ऐसे क्या कह सकते उच्च पद आसीन पति से या पत्नी से शादी हो गई, बहुत अच्छी फैमिली वाले हैं, वो पहले जन्म का क्योंकि आपका कर्म इस वजह से हुई है, ऐसे किसी की नहीं होती है, तो वो उस तरह का पैसा पर इस जन्म में नहीं कमाया। पैतृक संपत्ति किसी तरह से टैक्स से, बीमे से, कहीं से पैसा मिल जाए, इस तरह के पैसे को राहु दिलवा सकते हैं। कब दिलवाएंगे थोड़ा कहना मुश्किल है। राहु बड़े छदम ग्रह हैं, पर डेढ़ साल तक वहाँ यहीं रहने वाले हैं, तो इस तरह की कोई अचानक लाभ आपको हो सकता है, कभी भी हो सकता है। अगर कुंडली में राहु अच्छे हैं तो ऐसे में आप ट्राई कर सकते हैं कुछ लॉटरी वॉटरी खरीदने की कभी कभार। बाकी ये याद रखिएगा कि राहु अचानक लाभ देते जरूर हैं, पर राहु राहु जो हैं भाग्यवादी से ज़्यादा कर्मवादी हैं, पराक्रमवादी हैं। ये आगे चल के रिस्क लेने को दिखाते हैं। कभी-कभी तो मर्यादाएं तोड़कर भी रिस्क लेने को दिखाते हैं। बहुत ज़्यादा पराक्रम पराक्रमवादी हैं, पर कहीं कभी नियम तोड़ देते हैं, तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना है। हालांकि वो भी बुरी बात नहीं है, क्योंकि जब तक आप नियम तोड़ेंगे नहीं तो नियम के आगे क्या है वो नहीं जान पाएंगे। इसलिए इनको साइंटिस्ट कहा गया है। अच्छा साइंटिस्ट वही है जो किसी भी चीज़ को फाइनल नहीं मानता, वो वो जानना चाहता है इससे आगे क्या है, उससे आगे क्या है। तो ये राहु ये आप में लाएंगे, थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करना चाहेंगे आप चीज़ों में, पर थोड़ा संभल के कीजिएगा, ये यहाँ ध्यान देनी बात है। देखिए राहु की जो दृष्टि है वो सूर्य पर आ रही है और सूर्य पंचम में बैठे हैं, तो बच्चों से रिलेशन अच्छे रखें, आपके जो सबॉर्डिनेट हैं उनसे रिलेशन बना के रखें थोड़ा सा, क्योंकि राहु की दृष्टि आ रही है तो आपके और आपके जो सबऑर्डिनेट हैं उनके बीच में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग ला सकते हैं राहु। पिता के और आपके बीच में, बॉस के और आपके बीच में। क्यों? क्योंकि सूर्य जो हैं पिता को दिखाते हैं, बॉस को दिखाते हैं, तो कोई बात जो है तो नहीं पर आ जाती है कहीं से, वो ऐसे आ जाती है। आपको पता है ऑफिस में किसी ने, आपने कुछ कहा, फिर आपने जिससे कहा उसने कुछ कहा, और जब तक बॉस तक पहुंची तो कुछ से कुछ हो गया, और जब उनको पता लगा तो उन्होंने आपसे फिर कुछ और ही कह दिया, और आपने उसका रिएक्शन उस तरह से दिया क्योंकि आपको आपने तो ऐसा कुछ कहा नहीं था। तो इस कुछ कुछ में बहुत कुछ हो जाता है, तो ध्यान रखिएगा किसी भी बात को बड़े डिप्लोमेटिक तरीके से सुनना है, समझना है, उसके ओरिजिन तक जाना है और फिर उसके सॉल्यूशन की तरफ बढ़ना है। तो इससे क्या होगा, आप ये जो माइनस राहु यहाँ से दिखा रहे हैं उसको आप कवर कर पाएंगे, और जो पॉजिटिविटी जो दिखा रहे हैं उसका आप यूज कीजिए। पॉजिटिविटी क्या, दिमाग तेज चलेगा, क्रिएटिविटी रहेगी, नए आइडियाज आएंगे। स्टूडेंट्स हैं तब भी पढ़ाई में आ, कोई नया आइडिया आएगा आपको, आंसर जब करेंगे तो बहुत ही आउट ऑफ बॉक्स आंसर आप किसी चीज़ का कर सकते हैं। हालांकि अपना जो सिस्टम है पढ़ाई का उसमें आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग को थोड़ा सा डल माना जाता है। जो किताब में है एकदम एक्यूरेट वही रट रट पीट के वही आंसर दिया जाए तो कहते हैं भाई बहुत बहुत बढ़िया। पर ज़िंदगी में इस चीज़ की ज़रूरत है, बिजनेस हो या सर्विस हो, कि out of box new thinking. आप रटी रटाई बातों से आ, जो किताब में जो बुकिस्ट है वो पता आपको ज़रूर हो, पर उस पर एकदम चल के कुछ कर नहीं सकते, ये ज़रूरी है। तो उस चीज़ में प्रैक्टिकलिटी में आप काफ़ी आगे निकल सकते हैं। और पढ़ाई में मन लगा के रखिएगा, क्योंकि राहु थोड़ा सा मन तो भटकाते हैं, उनका नेचर ही है, और मन का तो है ही नेचर भटकना स्वभाव से ही। और कुछ लोग तो कहते भी हैं कि मैं अपने मन की करता हूँ, पर वास्तव में ऐसा कहना गलत है। ये आप एक तरह से कह रहे हैं कि आप सर्वेंट हैं आपके मन के, you are the servant of your mind. पर वास्तव में ये सही नहीं है। सही तो ये है कि आपका मन वो करे जो आप चाहते हैं, ना कि वो बताए आपको कि क्या करना है। आप you should be the master, है ना, आप मास्टर हैं, उसके मन थोड़े ना मास्टर है, मन बताएगा वो आप करेंगे। आपका मन वो करना चाहिए जो आप चाहते हैं। हाँ वो ठीक है कि आपका थोड़ा सा इंटरेस्ट किसी चीज़ में होना ज़रूरी है, पर यह भी नहीं कि हर चीज़ बस मन ही बता रहा है आपको क्या करना है, क्योंकि मन तो कई बार बहुत कुछ करने को कहता है और उससे अगर सुनेंगे तो फिर लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाएंगे। गोल तक पहुंचने के लिए आपको छोटे छोटे डिस्ट्रैक्शन है उनको बिल्कुल किनारे करना होता है, और कोई रास्ता नहीं है। क्योंकि सारी एनर्जी जब तक आप किसी एक चीज़ पर नहीं लगाएंगे वहाँ आप कुछ कमाल का नहीं कर सकते, और जब तक आप कुछ कमाल का नहीं करेंगे किसी भी फील्ड में तो फिर वहाँ चमत्कार या कोई बहुत बड़ी ऊंचाई तक पहुँचना मुश्किल हो जाएगा। उसके लिए आपका पूरा एनर्जी, पूरा वहाँ पर ध्यान होना ज़रूरी है, तभी आप उस फील्ड में कुछ ऐसा कर पाएंगे जो अलग दिखाई देगा। तो ये राहु की पांचवी दृष्टि की बात की, अब सातवीं दृष्टि की बात करें, वहाँ पर केतु भी बैठे हुए हैं। तो देखिए रिलेशनशिप के लिए अगर शादी आपकी हो चुकी है तब तो थोड़ा सा टफ टाइम है, मतलब पत्नी आपस में जो आकर्षण में थोड़ी सी कमी लाने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो तो वो इतना इतना नेगेटिव उसमें कुछ नहीं है। आपकी मुलाकात होगी, थोड़े से और लोगों से होगी, थोड़ा सा नेचर से अलग लोगों से होने की मुलाकात होने की चांसेस है। दोस्ती कई लोगों से हो सकती है, हालांकि चूँकि हालांकि इस ऐसे समय में डेढ़ साल में शादी वगैरह के बहुत स्ट्रांग योग तो नहीं है, पर ये ऐसा नहीं है कि आपकी किसी से मुलाकात नहीं हो सकती है। पर हाँ, ये ज़रूर है कि अगर आप किसी से प्रेम में हैं या आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो थोड़ा सा इस महीने वेट कीजिए। कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रांग ऐसे योग नहीं आ रहे हैं कि जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो, तो इस बात का तो है। बाकी अगर आपकी शादी हो चुकी है, आकर्षण जरूर कम होगा, पर लाभ हो सकता है, लाभ हो सकता है उनके थ्रू। आप उनकी सहायता, उनकी जो आ, सलाह है आपके पार्टनर की, आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकती है। राहु का जो नवम जो है वो शनि पर आ रहा है और वहां पर पिता के भाव पर आ रहा है। देखिए राहु यहाँ से सूर्य जो पिता के कारक है उनको भी देख रहे हैं, राहु यहाँ से पिता के भाव को भी देख रहे हैं, तो पिता और बॉस के साथ खासा सावधानी रखनी है। यहाँ पर शनि पर जब राहु की दृष्टि आती है तो कर्म से रोकते हैं, आलस से लाने की कोशिश करते हैं। ऐसा अरे कर कर लेंगे, अभी थोड़ा एंजॉय कर लें, ये बाद में हो जाएगा, बहुत टाइम पड़ा है, इस तरह से, या फिर थोड़ा सा डिले करने की, कराने की कोशिश करेंगे राहु। तो आपको उनको सुनना नहीं है, उनको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। और ये बातें उनके लिए ज़्यादा होंगी जिनकी राहु की दशा महादशा चल रही है, उनके ऊपर राहु का इफेक्ट ज़्यादा होगा। तो काम करते रहना है और आगे की सोचना है, आगे की सोचना है, जैसे कि जैसे कि प्रकृति में सभी सोचते हैं। आप प्रकृति को ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए कि एक चींटी भी आगे का सोचती है, तो आप तो इंसान हैं, वो भी जानती है कि बारिश होगी तो खाना वाना नहीं मिलेगा, तो अभी से जुगाड़ करना शुरू कर देती है, और वो भी एकदम लगी रहती है मेहनत पे मेहनत, मेहनत पे मेहनत, और कितना जुगाड़ करती है जितना कर सकती है पूरा। इस तरह इंसान को भी जितनी उसके अंदर कैपेसिटी, अगर वो उतना मेहनत करता है तो बहुत ऊपर जा सकता है, बहुत ऊपर जा सकता है। राहु की दृष्टि से एक तो ये समझ में आएगा कि पिता से, बॉस से थोड़ा सा बना के रखना है, उसमें थोड़ी दिक्कत आ सकती है। पिता की सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखना है। इसके बाद राहु के बाद हम शुक्र पे आ जाएं। शुक्र आपके लग्न के स्वामी है, चतुर्थ में जा रहे हैं। माता से संबंधों में सुधार होगा। घर, गाड़ी, बंगला ये सब खरीदने का, जमीन आपकी प्लानिंग हो सकती है। माता के साथ रिलेशनशिप में भी आपको आ, कह सकते हैं माता का प्यार मिलेगा, दुलार दुलार मिलेगा, वो आपके फेवर में रहेंगी, साइड में रहेंगी। कार्य के क्षेत्र पर या घर के आसपास आपकी किसी से मुलाकात हो सकती है जो बाद में आपकी पत्नी, पति, प्रेम प्रेमी, प्रेमिका बन सकता है। तो अब यहाँ एक कॉन्ट्राडिक्शन आ रहा है कि मैंने अभी अभी कहा कि राहु केतु ऐसा है, तो तो अब जिसकी राहु की दशा चल रही है, केतु की चल रही है, उनके लिए ये बातें ज़्यादा सही रहेंगी। जिसकी केतु, जिसकी शुक्र की है, तो उनके जीवन में तो प्रेम आने की संभावना है।
वो किसी से प्यार करते हैं तो उसका इजहार भी कर सकते हैं। अब ये सबके लिए देखिए अलग अलग आएगा। ऐसा ही होता है, एक ही कुंडली वाले, एक ही राशि वालों में से कुछ की शादियां होंगी, कुछ के प्रेम भी होगा, किसी का टूटेगा भी, ये सब सब चीज़ें होंगी, क्योंकि सबके अलग अलग ग्रह हैं, अलग अलग घर में बैठे हैं, अलग अलग दशाएं चल रही हैं। तो ये बहुत बारीक मामला है। तो जिनका शुक्र है उनके लिए अच्छा है। किसी से मुलाकात हो सकती है जो आपके घर के आसपास ही रहता हो, क्योंकि चतुर्थ भाव घर का ही है, स्त्री से या पुरुष से अगर आप हैं। एजुकेशन के मामले में भी अगर आप छोटे हैं और आप अभी स्टूडेंट हैं तो एजुकेशन के लिए अच्छा है, मन लगेगा पढ़ाई में, जो याद करेंगे वो आपको याद रहेगा। एग्जाम में भी आप अगर आप टेंथ तक हैं, इस तरह की स्कूल्स में हैं, तो आपके लिए अच्छा समय अच्छा है शुक्र का यहाँ पर होना। अगला महीना जो है पढ़ाई लिखाई के मामले में अच्छा है। अगर आप art, beauty, fashion, model, designing, चित्रकारी, गायक, इस तरह के आर्टिस्टिक फील्ड में है तब भी आपका कार्य बड़ा अच्छा रहेगा इस महीने, बहुत अच्छा करेंगे आप। अगर आप कंप्यूटर में हैं, मैजिक में हैं, डिजाइनर हैं किसी चीज़ के और एविएशन में हैं, तब भी आपके लिए कैरियर की दृष्टि से समय अच्छा है, क्योंकि राहु इस चीज़ को दिखाते हैं। सूर्य पे आ जाते हैं जो कि चतुर्थ के स्वामी हैं, पंचम में जाकर राजयोग बना रहे हैं, त्रिकोण का स्वामी केंद्र में जा रहा है, एक तरह का छोटा सा राजयोग है। तो घर से, गाड़ी से, बंगले से लाभ होगा, मतलब घर, गाड़ी, बंगला खरीदने का एक तो योग बनता है। दूसरा, अगर आपका इस चीज़ का बिजनेस है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में काम करते हैं आप, आप रियल एस्टेट के एजेंट हैं, आप कुछ फ्लैट वगैरह बना के बेचते हैं या उसके किसी तरह से वहाँ पे काम करते हैं, लाइजनिंग का आपका कुछ काम है इस तरह का, तो आपके लिए लाभ की सिचुएशन बन रही है। ऊपर से मंगल भी एकादश है, तो मंगल इस चीज़ को दिखाते हैं, उनका एकादश में आना और इन चीज़ों से लाभ को बताता है। सूर्य का पंचम में आना, जो जो औरतें, जो महिलाएं, जो बहनें प्रेग्नेंट हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है उन्हें अपना, थोड़ा सा विशेष ध्यान रखना है, डरने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि आपकी कुंडली में शुक्र कैसा है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सूर्य कैसा है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्या दशा अंतरदशा चल रही है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पर हाँ, अगर आपकी कुंडली में पंचम भाव पे मलेफिक्स का इफेक्ट है, सूर्य का इफेक्ट है और उधर ट्रांजिट में भी ऐसा आ रहा है, तो विशेष ध्यान रखना है, अन्यथा कुछ ऐसा डरने वाली बात नहीं है। एज ए रेमेडी, ओम घृणी सूर्य आदित्य ओम, ओम घृणी सूर्य आदित्य ओम, सूर्यदेव को जल दीजिए, इस मंत्र का जाप कीजिए, सूर्यदेव आपकी अवश्य रक्षा करेंगे और जो संतान होगी वो भी स्वस्थ होगी, सुंदर होगी, यश कमाने वाली होगी। इसके बाद देखिए हम आते हैं छठे भाव में। यहाँ पर बुध बैठे हुए हैं जो कि धन के मालिक हैं, पैसे के मालिक हैं, परिवार के मालिक हैं और संतान भाव के मालिक हैं। तो देखिए धन का स्वामी जो है छठे छः आठ बारह में जा रहा है, तो धन का कुछ खर्च आ सकता है, धन का कुछ खर्च आ सकता है। रोग ऋण शत्रु, स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, धन उस पर धन खर्चा आ सकता है कहीं से। और संतान जो है आपकी, उनसे आपकी थोड़ा बहुत अनबन हो सकती है अगर आप माता पिता हैं तो। पढ़ाई के समय अगर आप हाई स्कूल नहीं पर इंटर विशेष कॉलेज में है, स्कूल में नहीं कॉलेज में है, तो थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी तभी रिजल्ट आके आने वाला है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो लोग डॉक्टर हैं, वकील हैं, जिनका काम ही रोग ऋण शत्रु से चलता है, जैसे कि डॉक्टर है वो तो रोगों से ही कमाता है, वकील तो शत्रुओं से ही कमाता है, वो मुकदमेबाजी उनसे ही कमाता है, तो उनके लिए अच्छा समय है। उस चीज़ से अगर आपका काम है तो आपके लिए बढ़िया है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आ, सर्विस करना, आप किसी की सर्विस कर सकते, सर्विस करेंगे लोगों के लिए कुछ, आप किसी को पैसा दे सकते हैं दान में, डोनेशन में, इस तरह की यहाँ पे संभावना बनती है। किसी से लड़ाई झगड़े में नहीं पड़ना है, वाणी को मीठा रखना है, क्योंकि एक तो बुध रोग ऋण शत्रु के भाव में है, ऊपर से बुध पर मंगल की दृष्टि, और बुध हमेशा कम्युनिकेशन को दिखाते हैं, वाणी को दिखाते हैं। हालांकि गुरु की दृष्टि वाणी भाव पर है आप पर, फिर भी वाणी का विशेष ध्यान रखना है यहाँ पर कि आप कुछ कड़वा ना बोल दें, आप कुछ ऐसा ना बोल दें जो फालतू में प्रॉब्लम क्रिएट करे। देखिए सत्य भी अगर ऐसे ही बोल दिया जाए तो उस सत्य का फायदा ना आपको होता है ना दूसरे को होता है, ना ही उसका कोई आ, बहुत ज़्यादा महत्व हो पाता है। तो समय पर बोलना और इस तरह से बोलना कि उससे कुछ ना कुछ बेनिफिट हो सबका, आपका, सभी का, ये ज़रूरी है। अगर हम केतु की बात करते हैं, केतु यहाँ पर देखिए थोड़ा सा नीरसता लाएंगे पारिवारिक जीवन में। नीरसता नहीं कह सकते इसको, डिससेटिस्फैक्शन, मतलब सब कुछ है पर कुछ ऐसा लगेगा कि कुछ कमी है। वैसे तो मन हमेशा ही अंत संतुष्ट नहीं रहता, जो मिल जाए उसमें हमेशा उसे लगता है कि थोड़ा सा कम है, थोड़ी सी ज़रूरत है, वो कुछ गाना है ना, थोड़ा है थोड़े की थोड़े की ज़रूरत है, वो वाली सिचुएशन है कि पूरी तरह सेटिस्फाइड नहीं रहेंगे आप बिजनेस में, रिलेशन में, दोस्तों से। और इसमें कोई बुरी बात नहीं है, जब आप सेटिस्फाई नहीं होते हैं तो उस चीज़ के लिए ट्राई करते हैं, उस चीज़ के लिए प्रयास करते हैं, आप उससे सेटिस्फाई होना चाहते हैं तो आप रिलेशन आपकी लाइफ में आएंगे, बिजनेस आपका बढ़ेगा, डरने वाली कोई बात नहीं है। भगवान गणेश की पूजा कर सकते हैं अगर केतु की महादशा चल रही है तो ओम गम गणपते नमः, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ कर सकते हैं। और गणेश जी के जो व्यक्तित्व में जो चीज़ें हैं वो अपने जीवन में लाने की कोशिश कीजिए, केतु की महादशा अच्छी जाएगी। जैसे कि गणेश जी बहुत ही देखा ना भारी शरीर वाले हैं, मतलब धीरे सोचकर बड़े ध्यान से निर्णय लेते हैं, कान बड़े हैं, सुनते ज़्यादा हैं, बोलते कम है, पहले सब कुछ समझ लेते हैं उसके बाद एक्शन लेते हैं। तो ये सब चीज़ें अपने उसमें लाएंगे आप तो जो है केतु की दशा अच्छी जाएगी।
इसके बाद अगर हम गुरु की बात करें, गुरु अष्टम में है, अष्टम के ही मालिक हैं, गुरु एकादश के मालिक भी हैं, तो बड़े भाई से थोड़े रिलेशन में कुछ खटास आ सकती है। पर यहाँ पर यह भी दिखाता है कि आपका जो बड़े भाई हैं कहीं समुद्री यात्रा पे जा सकते हैं, कहीं घूमने जा सकते हैं, दूर जा सकते हैं। आपके फ्रेंड्स जो हैं, आपके फ्रेंड में से कोई कहीं दूर जाने की सोचेगा इस समय में, या तो विदेश जाने की सोचेगा, ये बात यहाँ से हो सकती है। गुरु की यहाँ से अगर दृष्टियों की बात करें तो एक दो तीन चार पाँच बारह में भाव पर दृष्टि है, और बारहवें भाव पर दृष्टि मतलब आप खुद भी कहीं बाहर जा सकते हैं, कुछ खर्च आ सकता है यात्रा पर या किसी अच्छी चीज़ पर आपका खर्च हो सकता है, या फिर प्लेजर, काम, इंद्रिय सुख, इन सब चीज़ों पे आप पैसा खर्च करेंगे, चाहे आप स्त्री हो चाहे आप पुरुष हो, इससे कोई मतलब नहीं है। पैसा खर्च होगा अपनी एयर कंडीशन पर, कोई अच्छी वाइन पर, अच्छे कपड़े पर, या कहीं यात्रा पर, कुछ ऐसी चीज़ें जो एक्स्ट्रा मानी जाती हैं उनके ऊपर पैसा खर्च हो सकता है। यहाँ पर स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अगर आपकी एज ज़्यादा है और आपके परिवार में डायबिटीज की इस तरह का है तो फिर विशेष ध्यान रखें, मीठा कम खाएं और एक्सरसाइज करें, योगा करें, प्राणायाम करें, करेले का जूस पिएं, मेथी खाएं, मेथी की चाय पिएं, वो फ़ायदा करती है। तो ये सब चीज़ें ज़रूर करते रहें। और और अगर हम बात करें तो यहाँ से कुछ अच्छाई भी है। आपका मन अकल्ट एस्ट्रोलॉजी इसकी तरफ लगेगा। अगर आप रिसर्च में हैं तो आपके लिए अच्छा है। अगर आप किसी ऐसी जगह काम करते हैं जिसका किसी भी तरह से मौत से ताल्लुक है, जैसे कि कुछ डॉक्टर्स हैं जो पोस्टमार्टम करते हैं, कुछ उनकी रिपोर्ट बनाते हैं, कुछ ऐसी लैब्स में काम करते हैं, तो उनके लिए भी अच्छा है। और अगर आपका इंटरेस्ट जो है योगा में है, मेडिटेशन में है, आप कुछ चीज़ पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, आप स्टूडेंट्स हैं, आपको कुछ याद करना है, उस चीज़ के लिए भी ये समय अच्छा है। यहाँ से गुरु की सीधी दृष्टि वाणी भाव पर पड़ रही है और धन के भाव पर पड़ रही है, तो धन बढ़ेगा, पैसा आएगा कहीं से, बैंक में पैसा आएगा, मतलब कहीं से तो इनकम भी बढ़ेगी, पर खर्चा भी रहेगा, खर्चा रहेगा मंगल की वजह से। और गुरु भी एकादश का स्वामी अष्टम में आ रहा है तो उतार चढ़ाव आएंगे, जो जो इनकम है वो एक सी नहीं रहेगी, कभी थोड़ी ज़्यादा कभी थोड़ी कम, ये ये सब रहेगा। यहाँ से जो गुरु की दृष्टि जो परिवार पे पड़े तो परिवार में एक दूसरे को लोग समझेंगे, आपकी बात समझेंगे, सुनेंगे, आपके भाई, आपकी माता, आपके पिता, इसमें खास करके माता पिता से तो क्योंकि राहु थोड़ा सा है, उनसे थोड़ा सा आपको ध्यान से, डिप्लोमेटिक से, प्यार से काम लेना है, आदर के साथ काम लेना है, माता आपके पक्ष में ज़्यादा रहेंगी।
गुरु की यहाँ से दृष्टि शुक्र पर भी आ रही है और माता के भाव पर भी आ रही है, तो माता के भाव पर बड़े दो दो ग्रहों की दृष्टि है, तो माता आपके फेवर में आ सकती है, मातृभूमि के लोग आपके फेवर में आ सकते हैं, आपके कुछ पुराने दोस्त जो हैं वो आपका कोई फेवर कर सकते हैं। घर, गाड़ी, बंगला, ये सब चीज़ें ऐश आराम की चीज़ें होती हैं, उसमें आपको उस उनसे फ़ायदा हो सकता है, उनकी उनका फ़ायदा हो सकता है, वो चीज़ें आपके जीवन में आ सकती हैं। चूँकि शुक्र पर गुरु की दृष्टि है तो प्रेमी प्रेमिका के लिए भी अच्छा है। आपके जीवन में कोई प्रेम कहानी की शुरुआत हो सकती है, कोई प्रेमी आपको मिल सकता है, प्रेमिका आपकी बन सकती है, या फिर आपकी शादी की बात चल सकती है। अब ये किन की बात हो रही है? जिनकी गुरु की दशा अंतर्दशा चल रही है, या फिर शुक्र की जिनकी चल रही है। राहु का थोड़ा दूसरा था, सूर्य का थोड़ा दूसरा था, ध्यान दीजिएगा, बुध का थोड़ा दूसरा था, मंगल का थोड़ा दूसरा था। यही हकीकत है, यही हकीकत है कि सारे के सारे वृषभ वालों का एक सा नहीं होगा, जिसकी जो दशा महादशा होगी उसके अकॉर्डिंग चीज़ें होंगी, पर ओवरऑल ये सब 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 चीज़ें होंगी। इन सब चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना होगा इस महीने में इस तरह से। इसके बाद हम शनि की बात करें। शनि भाग्य के स्वामी भाग्य में है, तो भाग्य अब थोड़ा साथ देगा, क्योंकि बहुत दिनों से शनि जो थे वो बकरी चल रहे थे और बकरी चलकर एक घर पीछे का रिजल्ट दे रहे थे, एक तरह से ढैया का रिजल्ट दे रहे थे, तो बड़ा मेहनत करके भी कुछ खास हो नहीं रहा था, प्रयास बहुत ज़्यादा हो रहा था। लेकिन अब शनि मार्गी हो रहे हैं तो कुछ तो भाग्य साथ देगा, हालांकि लाभ कम होगा, खर्च ज़्यादा होगा, पर अब भाग्य साथ देगा, यात्राएं होंगी, कुछ चीज़ें ऐसी होनी शुरू होंगी जो आपको आगे की ओर ले जाएंगी। शनि की दृष्टि मंगल पर है, लाभ भाव पर है। शनि कहेंगे भैया लाभ कम कराएंगे, थोड़ा सा कार्य करने से थोड़ा सा रोकेंगे, बड़े भाई से थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग करा सकते हैं, पर ओवरऑल पहले से बेटर है, ध्यान रखिएगा इस बात का। तो आपको मतलब मेहनत से नहीं हटना है। शनि तो कहेंगे अरे कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे, पर आपको शनि की सुनना नहीं है, आपको तो करना ही करना है, आपको तो अपना गोल बनाना ही बनाना है, उसको पाना ही पाना है। उसके लिए जो भी चीज़ चाहिए उसको आपको प्लान बनाना है, पहले पूरी साल का, फिर हर एक हर एक महीने का, फिर हर एक महीने में हर एक हफ्ते का, फिर इस हफ्ते में हर एक दिन का। यही तरीका होता है। एक साथ आप पूरी साल का करने बैठेंगे तो नहीं कर पाएंगे, आप कोई भी हो। पर अगर आप हर दिन का करेंगे तो धीरे धीरे आप वो कर लेंगे जो असंभव है। सच बोल रहा हूं मैं, अगर आप इस तरह से करेंगे तो एक दिन वो कर सकते हैं जो लोग कहेंगे भाई क्या बात है। देखिए सूर्य की चमक तो सब देखते हैं, सूर्य का तपना कोई नहीं देखता। जो लोग ऊपर जाते हैं वो दो तरह के लोग होते हैं अक्सर, या तो किस्मत बहुत अच्छी होती है और मेहनत भी करते हैं, या फिर मेहनत बहुत ही ज़्यादा करते हैं और सही डायरेक्शन में करते हैं। बाकी के जो लोग होते हैं वो बीच के होते हैं, पर याद रखिएगा सफल लोग सिर्फ पाँच दस परसेंट लोग ही जीवन में सफल होते हैं, क्योंकि बहुत कम लोग ही ऐसा होता है कि जहाँ थोड़ी मेहनत करें और भाग्य ज़्यादा है, या फिर बहुत ही ज़्यादा मेहनत करके अपने भाग्य को खुद बना देते हैं। जैसे अब्दुल कलाम, बहुत हैं ऐसे लोग कि एकदम इतनी पढ़ाई करके डॉक्टर बन गए या कुछ भी, ऐसा नहीं है कि नहीं है। तो दो ही रास्ते हैं। पहला रास्ता हाथ में थोड़ा थोड़ा है, क्योंकि हर ऐसा नहीं है भाग्य खराब है, भाग्य अच्छा है, कुंडली में अच्छे योग हैं, मेहनत करेंगे तो बहुत अच्छा है। और दूसरा रास्ता एकदम हाथ में है कि बहुत ज़्यादा मेहनत करें तो भाग्य को परिवर्तित किया जा सकता है, काफ़ी हद तक किया जा सकता है, हर चीज़ नहीं पर काफ़ी हद तक। कैरियर के मामले में ये लागू होता है। कैरियर, धन, यश, तीन छः दस ग्यारह, मतलब आप फेम के लिए थोड़ा सा प्रयास करें, भाग्य आपका साथ देने लगेगा। रोग, ऋण, शत्रु, अगर मेहनत करते हैं तो आप अपने शरीर को स्वस्थ बना सकते हैं, रोगों से मुक्ति पाने में थोड़ी सी सहायता आप, आपके हाथ में है ये सब चीज़ें। प्रतिष्ठा, अगर मेहनत करें तो प्रतिष्ठा बना सकते हैं, लाभ और लाभ भी करा कमा सकते हैं। हालांकि उसको स्टोर कर पाएंगे, कितना कर पाएंगे ये दूसरा भाव उतना निश्चित नहीं है, पर लाभ, अर्निंग आप, आप आपके हाथ में है। शनि की सीधी दृष्टि जो है छोटे भाइयों के उस पर पड़ रही है, तो यहाँ से शनि आपके जो छोटे भाई हैं उनसे थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग करा सकते हैं, आपके प्रयासों में थोड़ी कमी लाने की कोशिश करेंगे। एक्चुअली शनि क्या आप खुद ही सोचेंगे कि भाई कल कर लेंगे, थोड़ा आलस्य लाने की कोशिश करेंगे, थोड़ी एक्स्ट्रा प्रैक्टिकलिटी दिखाने की कोशिश करेंगे, मतलब इस तरह की सिचुएशन करेंगे भाई तो हो ही नहीं सकता, ऐसा कैसे हो जाएगा। हालांकि ऐसा हो सकता है, पर फिलहाल आपको ऐसा लग रहा है क्योंकि आप वहाँ पहुँचे ही नहीं है, आगे गए नहीं है। आगे जाएंगे तो दिखाई देगा भाई यहाँ से तो इधर भी रास्ता है, पर जब दूर से देखेंगे तो ऐसा लगता है कि आगे तो कुछ बंद है, रास्ता तो बंद है, तो आप वहीं से लौट जाएंगे। एक तरह की नकारात्मक हो गया। सकारात्मक क्या भाई, एंड तक तो जाओ, हालांकि वहाँ हो रास्ता हो या ना हो, पर सकारात्मक लोग एंड तक जाएंगे, दाएं बाएं देखेंगे, पूरा ट्राई करेंगे, उसके बाद हार मानेंगे। और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल लोग यहीं से आइडिया लगाएंगे, कुछ दिख नहीं रहा है, और वहीं से लौट जाएंगे। तो अगर ऐसे में वहाँ रास्ता है तो वही लोग आगे निकलेंगे जो सकारात्मक हैं, थोड़े से पागल हैं ये भी कहा जा सकता है, क्योंकि थोड़ा सा पागल होना जरूरी है लक्ष्य को पाने के लिए। शनि की बात कर ली हमने, मंगल की बात कर लेते हैं। देखिए बारहवें भाव का स्वामी है और एकादश भाव में आ रहा है, इसके साथ साथ सप्तम भाव का स्वामी है, एकादश भाव में आ रहा है। तो फॉरेन कंट्रीज से, मल्टीनेशनल कंपनीज से, एक्सपोर्ट इंपोर्ट से, योगा, मेडिटेशन, जेल, मंदिर, हॉस्पिटल, इन सब चीज़ों से जुड़े हुए अगर कोई काम है तो उससे लाभ होगा।
समाधि, इस तरह का कोई काम है, काल्पनिक कोई काम है, जैसे आप राइटर्स हो गए जो लिखते हैं, कुछ ऐसी जहाँ पर आपको इमोशंस की ज़रूरत होती है, उस तरह का कोई काम है, तो आप साइकोलॉजिस्ट हैं, आप साइकेट्रिस्ट हैं, तो आपको लाभ होगा। अगर ऐसा नहीं है तो थोड़ा बहुत खर्चा ज़्यादा आ सकता है, कुछ नुकसान भी हो सकता है, पर पत्नी से लाभ हो सकता है, पत्नी से लाभ हो सकता है, शादी के थ्रू लाभ हो सकता है, शादी के थ्रू, और अपना जो पार्टनरशिप है उसमें लाभ हो सकता है। किन की बात कर रहा हूं मैं? जिनकी मंगल की दशा महादशा है उनके लिए ज़्यादा, वैसे सबके लिए है। और इसके साथ साथ रियल इस्टेट वगैरह से लाभ हो सकता है। पर यहाँ ध्यान रखने वाली बात है कि मंगल वक्री हैं और बुध भी चौदह तारीख से वक्री हैं, तो चौदह तारीख के बाद भले ही आप गाड़ी बंगला ये सब इनका योग बना हुआ है, पर जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं उनका पूरी जानकारी करनी है, पूरा चेक करके लेना है, ऐसे ही नहीं करना है। क्योंकि जब बुध वक्री होते हैं तो टफ होता है थोड़ा, डॉक्यूमेंट्स में थोड़ी गलतियां हो जाती हैं। अक्सर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम खरीदते हैं उसमें गलती हो जाती है, मैसेंजर जो हम कम्युनिकेशन करते हैं उसमें थोड़ी गलती आती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। मौसी हुई, चाची हुई, बहनें हुई, उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है जब बुध बकरी होते हैं चौदह तारीख के बाद, तो इस चीज़ का ध्यान रखें, उनका बहुत सम्मान रखें और कोई अगर बात है भी तो उसे बड़े प्रेम से सुलझाएं, क्योंकि बुध जो है छठे आठ बारह में है तो उनसे थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, तो बात थोड़ा बढ़ भी सकती है और आपके लिए वो बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं रहेगी, तो इस बात का ध्यान रखें। मंगल की यहाँ से चौथी दृष्टि जो है वाणी के भाव पर है, आपकी वाणी थोड़ी सी एग्रेसिव हो सकती है, अधैर्यता के कारण आप कुछ ऐसा बोल सकते हैं जो बहुत फेवरेबल ना हो आपके लिए। मंगल की जो सीधी दृष्टि है वो सूर्य पर पड़ रही है, पंचम भाव पर पड़ रही है, तो पिता का जो हम बात कर चुके हैं, पिता का, बॉस का, उनके साथ थोड़ा सा इस बार थोड़ा सा ध्यान रखें, उनकी हेल्थ का भी ध्यान रखें, बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा सख्ती से पेश ना आए। और मंगल की अष्टम दृष्टि जो है बुध पर आ रही है, जो हम बात कर चुके हैं वाणी की बात। रोग ऋण शत्रु के लिए तो मंगल बुरे नहीं है, पर वाणी की बात है, थोड़ा सा वाणी को मीठा रखें। सूर्य जो है वो सत्रह तारीख के बाद यहाँ आ जाएंगे, जो कि चतुर्थ भाव का स्वामी है, तो सत्रह तक गाड़ी बंगला ये सब खरीदने का ज़्यादा अच्छा है। माता के साथ रिलेशन में भी सत्रह तक ज़्यादा ज़्यादा चांस है। उसके बाद थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्शियस रहना है, ज़्यादा सेफ पॉइंट से डिप्लोमेटिक तरीके से आ, काम लेना है, चाहे माता से रिलेशन हो या गाड़ी बंगला कुछ खरीद रहे हो बेच रहे हो, सत्रह के बाद अगर है तो डॉक्यूमेंट्स वगैरह को पूरी तरह से जांच करके तभी करना है। तो एक तरह से हमने लगभग सारे ग्रह देख लिए, लगभग सारी पॉसिबिलिटीज़ देख ली। तो इसके बाद अब थोड़ा त्योहारों की बात कर लेते हैं। सत्रह तारीख से पच्चीस तारीख तक नवरात्रे हैं, जय माता दी। तो माता का जो भक्त है उनके लिए तो बहुत ही खुशी की बात है, और माता वास्तव में तो ईश्वर एक ही है, तो भोलेनाथ भी माता हैं, रामचंद्र भी माता हैं, कृष्णा भी माता हैं। और तो सभी को मुबारक हो, नवरात्रों की मुबारक हो। और ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चई जो बहुत महान मंत्र है, नवारण मंत्र है, उसका जाप कीजिएगा, व्रत रखिएगा, माता की कथा पढ़िएगा, उससे में बहुत सारी जो शिक्षाएं हैं उनको जीवन में, दिल में उतारिएगा, अपने जीवन में उतारिएगा, तभी तभी आप असली भक्त बन पाएंगे। भक्त तो वही है ना जिसमें ईश्वर के गुण आए, जिसकी प्रार्थना करता है उसके थोड़े तो गुण आए, तो ये ज़रूरी है। और दशहरा भी है, तो रामचंद्र जी की रामायण देखिएगा, रामायण में बहुत कुछ सीखने को मिलता है, एक से एक ज्ञान बढ़ा पड़ा है रामायण में। चाहे हनुमान जी की बात ले लें, जो इतने शक्तिशाली होकर भी इतने विनम्र थे, इतने विनम्र थे और इतने बुद्धिमान थे कि लंका में गए, अकेले घुस गए रावण की लंका में, जिससे पूरी दुनिया डरती थी, और उसी का तेल, उसी का कपड़ा और उसी की लंका सब जला डाली। तो अकलमंद भी कितने थे, बुद्धिमान भी कितने थे और विनम्र भी कितने थे कि इतनी शक्ति के बावजूद जब माता सीता ने पूछा कि आप कौन हो, तो बोलते हैं कि सिर्फ मैं तो सिर्फ रामदूत हूँ, यही मेरी पहचान है और कुछ नहीं हूँ, मैं सिर्फ राम का दूत हूँ। और भगवान राम ने पूरी रामायण में हनुमान जी को कहीं भी सेवक नहीं कहा, कभी मित्र कहा, कभी सखा कहा, और राम ने उनको हमेशा अपना स्वामी ही माना और अपनी भक्ति के खातिर बिना किसी स्वार्थ के साथ समुंदर लांग गए। महान बुद्धिमान थे और उनको वापस लेके आए, उन्हें कुछ नहीं मिला, पर ये बोलते इससे आपको सीखना है श्रद्धा अपने लक्ष्य के लिए, अपने प्रभु के लिए। तो इस तरह की अगर श्रद्धा है आप में तो आप तो किसी भी गोल को हासिल कर सकते हैं, कोई शक ही नहीं है उसमें। तो जो लोग हनुमान भक्त हैं, बजरंग बली के भक्त हैं, हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, बजरंग बाण पढ़ते हैं, थोड़ा वो पहले से ही करते हैं अक्सर तो, पर कुछ और उनके जीवन की जो योग्यता है वो अपने ऊपर लाई है, तो भगवान हनुमान को आप और भी प्रिय होंगे, क्योंकि ईश्वर हमेशा आ, अपने भक्तों के करीब आना चाहते हैं। और करीब कब आएंगे? जब उनके गुण आपके अंदर आएंगे। ठीक इसी तरह रामचंद्र जी को अगर ले लें तो उन्होंने तो मतलब सारे गुणों की खान है, वो तो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम है। ऐसा व्यक्ति जिसको पूरे भारतवर्ष का राज मिलने वाला हो और उसे कह दिया गया कि आप चौदह साल तक जंगल में जाएं, उसके बाद भी जिस, जिसने सिर्फ कहा कि हाँ जो आज्ञा माता है, जो आज्ञा पिताश्री, और बड़े प्रेम पूर्वक चले गए।
और जहाँ जाने के बाद उनके साथ क्या क्या नहीं हुआ, पत्नी तक को उठा के ले गए रावण आखिरी साल में। उसके बाद भी जब राम आते हैं तो सबसे पहले केकई के पैर छूते हैं, जिन्होंने उनको चौदह साल के लिए निकाला था। तो यही चीज़ें हैं जो उनको मर्यादा पुरुषोत्तम राम बनाती हैं। तो टफ समय, मुसीबत की घड़ी में जो धैर्य से अपने धर्म का पालन करता है, जैसा कि श्री कृष्ण ने कर्ण से कहा था कि कर्ण और कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है कि तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ, जो अंत में इम्पोर्टेंट है वो धर्म है, भले ही कुछ भी हुआ हो। तो उसका फिर नाम हिस्ट्री में आता है, वो लोग बहुत कुछ करते हैं। ये सब बातें क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि दशहरा है तो राम जी का, जो राम जी के भक्त हैं उनसे मेरा यही अनुरोध है कि उनकी जो जीवन की जो बातें हैं वो अपने जीवन में लाइएगा, तो फिर सारे ग्रहों के सारे संकट दूर हो ही जाएंगे। इसके बाद देखिए एक तारीख के इकतीस तारीख का पूर्णिमा है, जो चंद्रमा का है व्रत। पूर्णिमा का व्रत मंत्रों की सिद्धियों के लिए भी किया जाता है, जिसकी आयु थोड़ी कम होती है उसमें भी पूर्णिमा व्रत बताया जाता है। इकतीस तारीख का जो है परम एकादशी है, जो धन संप्रदाय से जुड़ी हुई है, धन समृद्धि इन सब से जुड़ी हुई है, जैसा कि भगवान कृष्ण ने कहा है। सत्ताईस तारीख की पाप अंकुशा एकादशी है, आपके पूर्व जन्म के जो हमने कुछ कर्म किए हैं, हम बहुत सारे जन्म ले चुके हैं, इसीलिए भगवान कृष्ण कहते हैं तुम्हारा जो आधिपत्य है सिर्फ कर्म पर है, फल पर नहीं है। क्योंकि फल जब आने की बात आती है तो बीच में पहले कर्म भी आ जाते हैं। तो आपको कभी-कभी लगता है कि मैंने इतना ट्राई किया पर रिजल्ट नहीं आया, ऐसा हो ही नहीं सकता। पर जो आपने किया पहले उसका रिजल्ट भी तो आप ही को मिलेगा ना, वो भी उतना ही स्ट्रांग कर्म है। इसलिए कर्म पे अधिकार है, फल पे नहीं है। तो कर्म करो मन से, धर्म से, और लगे रहो, फल की चिंता मत करो। एक तो उसे दो फायदे हैं, एक तो आपको अगर फल नेगेटिव भी आता है तो आप डिप्रेशन में नहीं जाओगे, दूसरा आप अपने गोल पे पूरा फोकस कर पाओगे, नहीं तो आधा ध्यान तो वहाँ फल पे ही रहता है, काम पे रहता नहीं है। आप ध्यान दीजिएगा, अगर आप बहुत ज़्यादा फल के बारे में सोचते हैं, नर्वस होने लगते हैं, चाहे एग्जाम हो, आप अच्छी तरह परफॉर्म नहीं कर पाते। तो गीता का जो शब्द है उनमें बहुत गहराई है, समझने की ज़रूरत है। चौदह और अट्ठाईस तारीख का प्रदोष व्रत है, जो आनंद रूपी शिव हैं, जो ज्ञान रूपी शिव है। प्रकृति आनंद और ज्ञान से भरी पड़ी है और आत्मा का जो मूल स्वरूप है वो ज्ञान और आनंद ही है। और पंद्रह तारीख की शिवरात्रि है, तो भोलेनाथ के भक्तों के लिए बहुत ज़रूरी है। भगवान भोलेनाथ ईश्वर का एक दूसरा नाम है, वो किसी भी ग्रह के कोई भी जो आपका श्राप हो, कुछ भी हो, सब कुछ करने में सक्षम है। तो इसके बाद संक्रांति की बात करते हैं। सत्रह तारीख की संक्रांति है जो अध्यात्म के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, और सोलह तारीख की अमावस्या है। अमावस्या पितरों के लिए की जाती है। राहु, किसी का राहु अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है या किसी कारण अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहा है तो अमावस्या के व्रत से राहु बहुत शुभ होते हैं, उनके लिए होता है अमावस्या को उनसे संबंधित दान किए जाते हैं। इसके अलावा मंत्रों के सिद्धि के लिए अमावस्या का यूज होता है। तो ये था मेरी तरफ से वृषभ राशि के लिए, लग्न के लिए इस महीने का राशिफल, मासिक फल। मुझे आशा है, विश्वास है आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी वाला बटन दबाना मत भूलिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दिया है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर। आपका जो सहयोग है वो बहुत महत्वपूर्ण है। प्लीज़ लाइक, प्लीज़ फॉलो। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।